हेलो स्टूडेंट्स, आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं question paper जो बीए फाइनल ईयर इंग्लिश का है और इसमें हम डिस्कस करेंगे कि कौन-कौन से क्वेश्चंस आए हुए हैं और कौन सा जो पोर्शन है वो कितने नंबर का है और आप कितने पोर्शन को या कितने क्वेश्चंस को लर्न करके पासिंग मार्क्स ले सकते हो या फिर अच्छे मार्क्स आप अटैम्प्ट कर सकते हो। कुछ बच्चों ने मैसेज किया था कि मैम हमें थोड़ा सा बताओ ताकि हम पास भी हो जाएं, पास ही नहीं हो गए आपके अच्छे मार्क्स भी आएंगे। और वीडियोस को मैक्सिमम शेयर कर दिया करो, आप जितने भी ग्रुप से कनेक्टेड हो, चाहे वो आपका व्हाट्सएप का ग्रुप हो, चाहे आपकी क्लास हो, चाहे आपका फ्रेंड सर्कल हो। ये बीए फाइनल ईयर का है इंग्लिश का question paper. टाइम तीन घंटे का दिया गया है और मैक्सिमम मार्क्स है इसमें एटी। इसमें आपके दो हैं, एक तो कंथापुरा नॉवल है और दूसरा the merchant of Venice. First explain with reference to the context one of the following extract. ये दो पैसेज दिए गए हैं आपके और उसमें से कोई एक आपको लिखना है और ये पाँच नंबर का है। दो पैसेज में से कोई एक लिखना है और एक पाँच नंबर का है। ये कंथापुरा नॉवल में से लिया गया है। अगर आप इसकी लाइंस को, अगर इनकी लाइंस को पढ़ के देखो और कहीं ये समरी से मैच करती मिल जाए, यूँ लगे कि वो वाला मीनिंग और वो वाला मीनिंग आपस में मैच कर रही हैं ये लाइंस, तो इसकी एक्सप्लेनेशन आप लिख सकते हो। पाँच नंबर में से कम से कम दो तीन तो आपको मिल ही जाएंगे। और कंटेक्स्ट आपको पता है कि तीन चीज़ें होती हैं। कोई भी अगर एक्सप्लेनेशन हम लिखते हैं तो उसमें पोएम की एक्सप्लेनेशन कैसे लिखें वो वाली वीडियो देख लेना, उसके सेम ही पैसेज की आएगी, बस पोएम की जगह पे हमें अब की बार पैसेज लिख देना, इस चैप्टर का नाम लिख देना है, बाकी सारी चीज़ें सेम रहेंगी। कमेंट में वही दो तीन पॉइंट आप लास्ट में ऐड कर सकते हो, वो चाहे पोएम में पोएम आती है तो पोएम में भी ऐड कर सकते हो, पैसेज आता है तो पैसेज में भी ऐड कर सकते हो। ये आपके लिए आसान रहेगा। और वैसे भी अगर कुछ भी नहीं आता, समरी तो याद हम करके ही जाते हैं और थोड़ा बहुत आपस में मैच करता है तो हमें रेफरेंस में तो लिख ही सकते हैं कि ये लाइंस वहाँ से लेके वहाँ से ली गई है और ये जो थीम है ये इस नॉवल का थीम है और राइटर ये कहना चाहता है। फिर एक्सप्लेनेशन में हमें, हमने जो समरी याद कर रखी है वो लिख सकते हैं और कमेंट में हम बता सकते हैं कि इन लाइंस में क्या कहा गया था या इस, ये जो पूरा है अगर मीनिंग हम समझ पाते हैं इन लाइंस का तो बिल्कुल बता सकते हैं तीन चार लाइन में कि ये कहा गया है और जो लैंग्वेज है इस पैसेज की वो आसान है। इस तरीके से हम कमेंट में दो तीन चीज़ें लिख सकते हैं। दो दिए गए हैं, जो भी समझ में आए वही हमको लिखना होता है। नेक्स्ट है बी पार्ट। बी पार्ट का है explain with reference to the context any one of the given two extract. दूसरा द मर्चेंट ऑफ वेनिस वाला प्ले है आपके और उसमें से लिए गए हैं ये दो।
ये दोनों भी अगर आप द मर्चेंट ऑफ वेनिस के भी क्वेश्चंस याद करके जाते हो, a pound of man's flesh taken from a man is not so estimable profitable neither, ये आपको पढ़ा हुआ कि ये जो मैन का फ्लैश है वो कहाँ से किसकी बात की गई है, तो थोड़ा बहुत वहाँ से लिंक कर जाए तो बेशक से आपको जो कंटेंट याद है उसको लिखना ना भूलना, कोई भी मौका मत छोड़ना लिखने का। आपने चीज़ें याद की हैं और उसको ऐसे ही आप बिना ही लिखे घर आगे वापस, कोई फ़ायदा नहीं है। क्वेश्चन नंबर टू ध्यान देने लायक है, answer any five questions in about thirty words each. इसमें आपके क्वेश्चंस दो, दो चार, छः और दो आठ क्वेश्चंस पूछ रखे हैं और आपको करने हैं कोई पाँच, और यहाँ के नंबर हो गए टोटल दस, यानी दो नंबर का एक क्वेश्चन है। कंथापुरा और मर्चेंट ऑफ वेनिस दोनों में से आए हुए हैं ये सारे, और उसकी मैंने शॉर्ट क्वेश्चंस की दो तीन वीडियो बन, बना रखी हैं, उनसे बाहर कुछ नहीं आएगा, उनको आप लर्न कर लेना। इनमें से देखना चाहो तो देख लो कि लास्ट ईयर कौन सा आया था, who is the narrator of the novel Kanthapura, who is Rangamma, ये सारे उसमें हैं, आपको कुछ देखने की ज़रूरत है ही नहीं। नेक्स्ट है आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस। अगर हम इनका भी ऐसे तोड़ निकालने के ऊपर आएँ तो समरी वगैरह आप सबकी याद करके जाते हो, ये वाला भी अटेम्प्ट करना छोड़ना मत, कम से कम पाँच के पाँच ना दे, तीन नंबर तो देगा ही अगर आप इसे लाइन में मैच करके लिखते हो, एक सलीके से लिखते हो तो। दो तीन नंबर इसमें और दो तीन नंबर इसमें, और इस तरीके से दस नंबर का ये तो आप अच्छे से अटेम्प्ट कर पाओगे, क्योंकि वो छोटे छोटे मुश्किल से पंद्रह बीस क्वेश्चंस हैं टोटल, और उसमें से पाँच आपके आ जाएँगे, तो इसमें कौन सी हानि वाली बात तो ऐसी कोई है नहीं। Answer the following questions in about two hundred fifty words each. ढाई सौ शब्दों में ये थोड़ा सा लॉन्ग क्वेश्चन है, पाँच नंबर का एक है। सबसे पहले कंथापुरा से पूछा गया, discuss the detail, discuss in detail the theme of the novel Kanthapura. Kanthapura की समरी, मूर्ति का कैरेक्टर स्केच पाँच नंबर में है और ये दोनों करवा रखे हैं। Comment on the dramatic and symbolic significance of the casket scene आया हुआ है और पोर्शिया का कैरेक्टर स्केच आया हुआ है। अगर आप यूँ सोचते हो कि हमसे तो कुछ भी याद नहीं हो पाएगा, बिल्कुल हाथ ऊपर कर रखे हैं, तो कंथापुरा नॉवल की समरी याद कर लेना और मर्चेंट ऑफ वेनिस की भी समरी याद कर लेना और इन दोनों क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करके आना। वैसे ये सारे क्वेश्चंस मैंने अपनी वीडियोस में करवा रखे हैं आपको। Write a letter to the Minister of Health of your state for appointing a dentist in the local civil hospital as patients have to go to private hospitals. ये लेटर लिखना है कि एक डेंटिस्ट को ऐसे ऐसे अपॉइंट करें यहाँ पे इस तरीके से। Write a letter to the editor of a leading newspaper telling him about the inconvenience caused by encroachment on the city roads in your area.
लेटर का टॉपिक कोई भी हो सकता है, आपको सिर्फ फॉर्मेट पता होना चाहिए और उसके कंटेंट पता होना चाहिए कि हमें क्या लिखना है और किसके बारे में लिखना है। ये चीज़ें हमें लेटर में दी हुई होती हैं। एक लेटर पे भी वीडियो बन, बना रखी है, उसको ज़रूर देखना, वहाँ से आपको फॉर्मेट पता चल जाएगा कि जैसे सबसे पहले कौन सा एड्रेस आएगा, फिर कौन सा सब्जेक्ट कैसे निकाले हम क्वेश्चन में से ही, उसके बाद किस तरीके से कुछ एक लाइंस कॉमन होती हैं जो सभी लेटर्स में चल जाती हैं, वो लाइंस वहाँ से पिक करना और जो भी टॉपिक आया हुआ है उससे रिलेटेड दो तीन लाइन बना के आप खुद लिख सकते हो और इस तरीके से आपका दस नंबर का जो काम है, दस नंबर का जो क्वेश्चन है वो अटैम्प्ट हो जाएगा। दस के दस ना सही, कम से कम पाँच छः नंबर तो आएंगे ही आएंगे। उसके बाद एक बहुत बड़ा और बहुत आसान, write a précis of the following passage and also assign a suitable title. हमें प्रेसी लिखनी है। प्रेसी आपको पता है वन थर्ड लिखना होता है हमें, जो भी गिवन पैसेज होता है उसको बहुत ही नीट एंड क्लीन राइटिंग में हमें लिखना होता है और लास्ट में टाइटल का एक अलग से बना के कॉलम और इस तरीके से हमें एक छोटा सा कैची सा जो बिल्कुल उस पैसेज से हमेशा मिलता जुलता सा हो वो टाइटल हमें दे देना है कि हमेशा अप्रोप्रिएट सा लगे। जैसे self help help is the best policy, अगर इसकी दो तीन लाइन हम ऊपर की पढ़े, दो तीन लाइन नीचे की पढ़े तो उसमें हमें इसका टाइटल मिल जाएगा। तो कोई प्रेसी राइटिंग के ऊपर भी एक वीडियो बना रखी है, उसको देखना। और ये भी आपके कम नंबर का नहीं आता, कितने आठ नंबर का आता है। उस वीडियो को देखने के बाद और आपकी खुद की कॉमन सेंस से स्टूडेंट्स आप इसमें से कम से कम छः सात नंबर आराम से ले सकते हो। और उसमें वीडियो में डिटेल से बताया गया है कि प्रेसी चाहे कैसे भी टॉपिक पे आ जाए, कोई भी पैसेज आपको दे रखा हो, समझ में आए तो बहुत अच्छी बात है, फिर तो आप उसको अच्छे से कर पाओगे, अटैम्प्ट कर पाओगे। अगर ना भी समझ में आए तो किस तरीके से इम्पोर्टेंट लाइन को अंडरलाइन करके आपको अपने प्रेसी का जो क्वेश्चन है उसको अटैम्प्ट करना है। Give one word substitution of any five expressions. पाँच के हमें देने हैं और ये दस नंबर के आते हैं, तो ये भी छोड़ने लायक नहीं है, बिल्कुल थोड़े से वन वर्ड सब्सटीट्यूशन हैं जो आपके एक वीडियो में करवा भी रखे हैं, दस या पंद्रह मिनट की वीडियो होगी वो मुश्किल से, उन सभी को लर्न कीजिए और आपके दस नंबर जो है बिल्कुल पक्के हैं। Write short notes on any two terms, दो टर्म्स पे लिखने हैं, R T I, memo, email, circular. आपके ये सारे सर्कुलर नहीं करवा रखा, बाकी तीनों करवा रखे हैं। आर टी आई का मतलब आपको पता है राइट टू एजुकेशन होता है, और उसके बाद क्योंकि ये दस नंबर का है और यानी पाँच नंबर का एक हो गया, तो आपको इनकी डेफिनेशंस, डेफिनेशन लिखने के साथ साथ आपको एग्जाम्पल के साथ ये समझाने भी होते हैं। जैसे आर टी आई एक लिखी, आर टी आई की डेफिनेशन लिख दी कि राइट टू इन्फॉर्मेशन होता है और इसके अकॉर्डिंग हम कोई भी जो इन्फॉर्मेशन है वो ले सकते हैं, और उसके बाद जैसे कि ये इन्फॉर्मेशन हमें लेनी हो तो हमको इस, इस प्रकार से ये ड्राफ्ट इस तरीके से होगा, इसका जो पैटर्न है वो।
इसी तरीके से मेल की बात करें तो जो मेल है उसके बारे में बता सकते हैं। मेमो के बारे में तो इसकी डेफिनेशन वगैरह सारी चीज़ें लिखवा सक, लिखवा रखी हैं। तो बेटा दस नंबर का आता है ये भी, बिल्कुल भी मत छोड़ के आना, मेहनत करके जाना। बार बार बीए नहीं करोगे, एक ही बार करनी है और वो भी बहुत अच्छे से अच्छे नंबर से करनी है। Transcribe any five words and also mark the primary stress. ये आप फाइनल ईयर में हो गए हो ट्रांसक्रिप्शन करते करते, और अब की बार प्राइमरी स्ट्रेस और है। कॉलेज की कंफर्ट की मैं आपको फ़र्स्ट सेमेस्टर से सिखाती आई हूँ, तो मुझे नहीं लगता इसमें कोई आपको परेशानी होगी। फिर भी कम से कम बीस तीस वर्ड्स आपके दे रखे होंगे उसमें बुक में, उनको आप ज़रूर आप प्रैक्टिस करके जाना। आप इसमें से देखोगे तो आपको पाँच वर्ड्स ऐसे आसान से बिल्कुल इजीली मिल जाएँगे जो बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है और आपकी हेल्प करेंगे वो पाँच नंबर दिलाने में। ये वाला आपको नहीं करना है, ब्लाइंड कैंडिडेट्स के लिए होता है। उसके बाद है transform any seven sentences as directed. ये सारी जो है इसमें दे रखे हैं जो ट्रांसफॉर्म करना है सेंटेंस को, आपको पता है कि ये जो सेंटेंस है इसको कंपाउंड सेंटेंस में बदलना है, इसको भी कंपाउंड में, इसको कॉम्प्लेक्स में बदलना है। इस तरीके से आपके ये दस दे रखे हैं, इनमें से कोई सात करने हैं शायद, सेवन चॉइस दे रखी है। ये भी एक वीडियो बना रखी है, अगर उसकी प्रैक्टिस आप करते हो तो आपको बिल्कुल भी चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। उन्हीं के टाइप के सेंटेंसेस आपके आएँगे और उनकी प्रैक्टिस करके आप इस तरीके से इसमें सिर्फ पास मार्क्स ही नहीं बल्कि अच्छे नंबर इसमें ले सकते हो। पास तो आप इजीली हो जाओगे, तीन चार भी अगर चार पाँच क्वेश्चंस भी ढंग से अटैम्प्ट किए, थोड़ा सा मन लगा के उनकी प्रिपरेशन की, तो भी आप पास इजीली हो जाओगे। उम्मीद है ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगी। प्लीज़ वीडियोस को शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि सारी वीडियोज़ आपके पास टाइम से आ जाएँ।